अस्सलामुअलैकुम। तो आज हम क्लास इलेवन के चैप्टर नंबर थ्री के एक्सरसाइज थ्री पॉइंट वन देखेंगे। तो मैट्रिक्स और determinant का ये चैप्टर है। तो क्वेश्चन नंबर वन है इसका। इसके अंदर उसने दो मैट्रिक्स दिए हुए हैं, ए और बी, और फर्स्ट पार्ट है four A minus three A equals to A. तो यहाँ से हम लेफ़्ट हैंड साइड लेंगे, उसके अंदर मैट्रिक्स पुट करेंगे और उसे सॉल्व करेंगे। तो सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने लेफ़्ट हैंड साइड ली। लेफ़्ट हैंड साइड इक्वल है four A minus three A के। तो यहाँ पे हमने ए मैट्रिक्स को पुट किया है four into A matrix minus three into A matrix. Then हमने ये जो स्केलर्स हैं इनको अंदर मल्टीप्लाई करवाया मैट्रिक्स के। तो यहाँ पे फोर अंदर मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ जगह एट, फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व, फोर वन ज़ार फोर, फाइव फोर ज़ार ट्वेंटी, माइनस का sign as it is. Then three इस मैट्रिक्स के साथ मल्टीप्लाई होगा तो ये आएगा थ्री टू ज़ार सिक्स, थ्री थ्री ज़ार नाइन, थ्री वन ज़ार थ्री और फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन। Then इन दोनों मैट्रिक्स को हमने माइनस करना है तो ये आ जाएगा eight minus six, twelve minus nine, four minus six, sorry four minus three और ट्वेंटी माइनस फिफ्टीन। ठीक है, जो फर्स्ट मैट्रिक्स है, सॉरी जो फर्स्ट एंट्री है वो फर्स्ट से माइनस होगी, जो सेकंड एंट्री है सेकंड से, थर्ड थर्ड से और फोर फोर एंट्री से ही माइनस होगी। ठीक है, तो इनको हम माइनस करेंगे तो लास्ट में जो हमारा मैट्रिक्स आएगा वो है टू थ्री वन एंड फाइव। तो ये मैट्रिक्स हमारा ए के इक्वल आ गया, तो यही हमारी राइट हैंड साइड थी। तो हमारी लेफ्ट हैंड साइड इक्वल आ गई है राइट हैंड साइड के, तो हमने यही इसमें प्रूव करना था। तो इसका सेकंड पार्ट है three B minus three A equals to three into B minus A. ठीक है, यहाँ पे हम दोनों साइड को लेंगे और इनके आंसर जो हैं वो इक्वल आने चाहिए। ठीक है, तो सबसे पहले हमने लेफ्ट हैंड साइड ली है three B minus three A. तो यहाँ पे हमने मैट्रिसेस को पुट किया है three into B matrix minus three into A matrix. Then first हम स्केलर्स को मल्टीप्लाई करवाएंगे तो ये मैट्रिक्स हो जाएगा थ्री, थ्री सेवन ज़ार ट्वेंटी वन, सिक्स थ्री ज़ार एटीन, फोर थ्री ज़ार twelve, minus as it is. Then three to ज़ार सिक्स, थ्री थ्री ज़ार नाइन, थ्री वन ज़ार थ्री, फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन। Then हम इसमें इन मैट्रिक्सेस को माइनस करेंगे तो फर्स्ट एंट्री फर्स्ट से माइनस होकर आंसर थ्री आ जाएगा, सेकंड एंट्री सेकंड से माइनस होकर आंसर ट्वेल्व आ जाएगा, एटीन माइनस थर्टीन करेंगे फिफ्टीन आ जाएगा, ट्वेल्व माइनस फिफ्टीन करेंगे तो आंसर माइनस थ्री आ जाएगा। तो लेफ्ट हैंड साइड का हमारा ये मैट्रिक्स आ गया, तो इसको हमने इक्वेशन नंबर वन का नाम दे दिया है। नेक्स्ट हमने इसकी राइट हैंड साइड ली है। राइट हैंड साइड है three into B minus A. ठीक है, थ्री बाहर आ जाएगा, ब्रैकेट में सबसे पहले जो वैल्यू है हम उसको सोल्व करेंगे B minus A. B matrix में से हम ए मैट्रिक्स को माइनस करेंगे तो इन दो मैट्रिसेस को हम माइनस करेंगे। फर्स्ट एंट्री फर्स्ट से माइनस होगी तो आंसर माइनस वन आ जाएगा, सेकंड एंट्री सेकंड से माइनस होगी आंसर फोर आ जाएगा, थर्ड एंट्री थर्ड से माइनस होगी आंसर फाइव आ जाएगा, फोर्थ एंट्री फोर्थ से माइनस होगी तो आंसर माइनस वन आ जाएगा।
और बाहर इसके मल्टीप्लाई हो रहा है थ्री। नेक्स्ट स्टेप में थ्री को अंदर मल्टीप्लाई करवाएंगे तो ये आ जाएगा माइनस थ्री, ट्वेल्व, फिफ्टीन और माइनस थ्री। तो ये हमारी राइट हैंड साइड आ गई है और इसको इक्वेशन नंबर टू का नाम दे दिया है। तो आप इधर लिख सकते हैं by equation one and two left hand side equals to right hand side. तो सेकंड क्वेश्चन में ए मैट्रिक्स गिवन है और उन्होंने कहा है आपने शो करना है ए की पावर फोर इक्वल है आई टू के, मींस के identity matrix two by two के मैट्रिक्स के इक्वल आना चाहिए, ठीक है। ए फोर इक्वल आना चाहिए identity matrix two by two order का, ठीक है। तो सबसे पहले हम ए फोर फाइंड करेंगे, ठीक है। तो ए फोर हम किस तरह से फाइंड कर सकते हैं कि हम A two multiply A two कर सकते हैं, ठीक है। मीन्स के A square multiply A square कर सकते हैं। और ए स्क्वायर हम किस तरह से फाइंड कर सकते हैं, ए को ए से ही मल्टीप्लाई करवा के हम ए स्क्वायर फाइंड कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम ए स्क्वायर फाइंड करेंगे, then हम ए फोर फाइंड करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम ए स्क्वायर फाइंड करते हैं। ए स्क्वायर के लिए हम ए मल्टीप्लाई ए करेंगे। ए मैट्रिक्स को हमने ए मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करवाया, तो यहाँ पे क्या होगा, फर्स्ट एंट्री फर्स्ट से मल्टीप्लाई होगी, दरमियान में प्लस का साइन, फिर सेकंड एंट्री सेकंड कॉलम की सेकंड एंट्री से मल्टीप्लाई होगी, देन इसी तरह फर्स्ट रो सेकंड कॉलम से मल्टीप्लाई होगा, then second row first column से मल्टीप्लाई होगा और फिर सेकंड रो सेकंड कॉलम से मल्टीप्लाई होगा। तो ये हमने इधर मल्टीप्लिकेशन की है, ठीक है। उसके बाद हमने इसको सिंप्लीफाई किया है। अयोटा अयोटा से मल्टीप्लाई होगा, अयोटा स्क्वायर आ जाएगा और ये ज़ीरो से कोई चीज़ मल्टीप्लाई होगी तो ये ज़ीरो आ जाएगी, ज़ीरो से कोई चीज़ मल्टीप्लाई हुई ज़ीरो आ गई, प्लस का साइन दरमियान में अगेन ज़ीरो वैल्यू आ गई, अयोटा से वन मल्टीप्लाई होगा तो अयोटा आ जाएगा, प्लस का साइन, फिर माइनस अयोटा वन से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस अयोटा आ जाएगा, देन वन ज़ीरो से कोई चीज़ मल्टीप्लाई होगी तो ज़ीरो आंसर आ जाएगा, प्लस का साइन एज इट इज़, और माइनस अयोटा माइनस अयोटा से मल्टीप्लाई होगा तो अयोटा स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। देन अगेन सिंप्लीफाई किया है तो यहाँ पे अयोटा स्क्वायर आ गया, ज़ीरो आ गया, अयोटा माइनस अयोटा आ गया और अयोटा स्क्वायर आ गया। तो यहाँ पे हमने अयोटा स्क्वायर की वैल्यू पुट की है, तो अयोटा स्क्वायर की वैल्यू इक्वल होती है माइनस वन के, ठीक है। तो यहाँ पे हमने वैल्यू पुट कर दी minus one zero zero minus one, तो ये हमारे पास क्या आ गया, ए स्क्वायर आ गया, ठीक है। तो यहाँ से हम ए फोर फाइंड करेंगे, तो A square dot A square करेंगे तो हमारे पास ए फोर आ जाएगा। तो यहाँ पे ए स्क्वायर को ए स्क्वायर से मल्टीप्लाई करवाएंगे, तो इसमें क्या होगा, पहले फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम से मल्टीप्लाई होगा, फिर फर्स्ट रो सेकंड कॉलम से, then second row first column से मल्टीप्लाई होगी और फिर सेकंड रो सेकंड कॉलम से ही मल्टीप्लाई होगी, ठीक है। तो यहाँ पे हमने ये मल्टीप्लिकेशन कर दी, देन इसको हमने सिंप्लीफाई किया है, तो सिंप्लीफिकेशन में यहाँ पे आ जाएगा one plus zero zero plus zero zero plus zero और ज़ीरो प्लस वन। तो इसको सिंप्लीफाई किया तो ये आ गया वन ज़ीरो ज़ीरो वन, जो कि हमारे पास identity matrix two by two के इक्वल है।
तो इसका थर्ड क्वेश्चन है find x and y if x and y आपने फाइंड करना है और उसने मैट्रिक्स दिए हुए हैं, उन्होंने कहा है कि ये इक्वल matrices हैं। अगर इक्वल matrices हैं तो इसका मतलब है कि इनकी जो एंट्रीज़ हैं करस्पॉन्डिंग एंट्रीज़ जो हैं वो इक्वल हैं, ठीक है। मींस के फर्स्ट एंट्री फर्स्ट के इक्वल है, सेकंड सेकंड के इक्वल है, इसी तरह सब एंट्रीज़ एक दूसरे के इक्वल है, करस्पॉन्डिंग एक दूसरे के इक्वल है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या बनेगा कि x प्लस थ्री इक्वल है टू के, तो ये हमने इधर लिख लिया, तो ये इसको हमने फर्स्ट इक्वेशन का नाम दे दिया। इस तरह वन तो वन के इक्वल है, माइनस थ्री माइनस थ्री के इक्वल है। अब सेकंड एंड सेकंड इक्वेशन क्या बनेगी, three y minus four equal है टू के, तो ये हमारे पास सेकंड इक्वेशन बन गई, ठीक है। ये दो इक्वेशन बन गए। यहाँ से हम अब एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। तो हमने फर्स्ट इक्वेशन सबसे पहले ली है, तो ये है x plus three equals to two, तो थ्री दूसरी इक्वल की दूसरी साइड पे जाके माइनस हो जाएगा, तो ये आ जाएगा इसका एक्स का आंसर माइनस वन आ जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास एक्स का आंसर आ गया। Then हमने इक्वेशन नंबर टू ली है। इक्वेशन नंबर टू है three y minus four equals to two, four equal के दूसरी साइड पे प्लस हो जाएगा, तो थ्री वाई इक्वल आ जाएगा सिक्स के। अब थ्री वाई के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है तो इक्वल के दूसरी साइड पे जाके डिवाइड हो जाएगा, तो वाई की वैल्यू हमें मिल जाएगी टू, ठीक है। तो यहाँ से हमने दो वैल्यूज़ फाइंड कर ली हैं एक्स और वाई की, तो ये हमने इसके अंदर फाइंड करना था। नेक्स्ट इसका पार्ट नंबर टू देखते हैं। इसमें भी आपने एक्स और वाई की वैल्यूज़ फाइंड करनी है। दो matrices इक्वल हैं, मीन्स के इनकी करस्पॉन्डिंग एंट्रीज भी इक्वल होंगी। तो एक्स प्लस थ्री इक्वल होगा वाई के, ये हमारी फर्स्ट इक्वेशन आ गई, और three y minus four equal होगा टू एक्स के, तो ये हमारे पास सेकंड इक्वेशन आ गई। तो सबसे पहले हमने इक्वेशन नंबर वन को सेट किया, रीअरेंज किया, तो ये बन जाएगी y minus x equals to three, और इक्वेशन नंबर टू को भी रीअरेंज किया है, मीन्स के एक्स और वाई जो वेरिएबल्स हैं वो हमने एक साइड पे कर लिए हैं, जो कांस्टेंट है वो इक्वल के दूसरी साइड पे किए हैं। तो ये इक्वेशन नंबर टू बन गई three y minus two x equals to four, और इसको हमने इक्वेशन नंबर थ्री और फोर का नाम दे दिया है। Then हमने इसको साइमल्टेनियसली सोल्व करना है, ठीक है, एक ही साथ रख के इसको हमने सोल्व करना है। तो हम क्या करते हैं, जो इक्वेशन नंबर थ्री है इसको अगर हम टू से मल्टीप्लाई करवा दें और सब्ट्रैक्ट करवा दें तो एक वेरिएबल इसमें से कैंसिल हो जाएगा। तो हमने यहाँ पे इक्वेशन नंबर थ्री को टू से मल्टीप्लाई करवाया तो ये आएगा two y minus two x equals to six. फिर इस इक्वेशन को हमने इस फोर्थ इक्वेशन से माइनस कर दिया है, three y minus two x equals to four को हमने माइनस किया है। जब हम माइनस करते हैं तो इनके जो साइन है वो चेंज हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे प्लस था माइनस हो गया, माइनस था प्लस हो गया, यहाँ पे प्लस था तो ये माइनस हो गया। तो यहाँ पे ये माइनस का टू एक्स और ये प्लस का टू एक्स बन के ये कैंसिल हो गया, और यहाँ पे two y minus three y बन गया तो यहाँ पे आंसर माइनस वाई आ गया, और यहाँ पे सिक्स माइनस फोर किया तो आंसर टू आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हमें वाई की वैल्यू मिल जाएगी टू।
अब इस टू वैल्यू को हम पुट करेंगे इक्वेशन नंबर थ्री में, ठीक है। इक्वेशन नंबर थ्री में इसलिए पुट करेंगे क्योंकि वहाँ पे हमारे पास एक्स की वैल्यू हमें मिल सकती है, ठीक है। तो हमने इक्वेशन सॉरी वाई की वैल्यू को पुट किया इक्वेशन नंबर थ्री में। इक्वेशन नंबर थ्री थी y minus x equals to three, तो वाई की वैल्यू यहाँ पे पुट की minus two minus x equals to three. तो यहाँ से हमारे पास एक्स इक्वल के दूसरी साइड पे जाके प्लस हो गया और थ्री इक्वल के इस साइड पे आके माइनस हो गया, तो यहाँ से हमें एक्स की वैल्यू मिल गई माइनस फाइव, ठीक है। तो एक्स और वाई दोनों की हमें वैल्यू मिल गई, तो यही हमने इसमें फाइंड करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर है, ए और बी मैट्रिक्स गिवन है और इसके अंदर उसने पार्ट्स दिए हुए हैं, वो आपने सॉल्व करने हैं। तो फर्स्ट पार्ट है four A minus three B. तो यहाँ पे हमने मैट्रिसेस को पुट किया है four into A matrix minus three into B matrix, ठीक है। तो सबसे पहले ये स्केलर्स मल्टीप्लाई हो जाएंगे, तो ये बन जाएगा minus four eight twelve four zero eight, minus का sign as it is, then zero nine six three minus three minus sorry six, ठीक है। तो अब ये दोनों मैट्रिक्स क्या हो जाएंगे, माइनस होंगे। फर्स्ट एंट्री फर्स्ट से माइनस होगी तो माइनस फोर आ जाएगा, सेकंड सेकंड से माइनस होगी माइनस वन आ जाएगा, ट्वेल्व माइनस सिक्स होगा सिक्स आ जाएगा, फोर माइनस थ्री होगा वन आ जाएगा, zero minus into minus three होगा तो प्लस थ्री आ जाएगा, एट माइनस सिक्स होगा तो ये टू आ जाएगा, ठीक है। तो ये इसका आंसर है। नेक्स्ट इसका पार्ट नंबर टू है A plus three into B minus A. तो यहाँ पे सबसे पहले हमने इधर मैट्रिसेस को पुट कर दिया है, ए और बी मैट्रिसेस जहाँ जहाँ पे आने थे वहाँ पे हमने पुट कर दिए हैं। Then जो ब्रैकेट वाले ब्रैकेट्स में है जो वैल्यू वो सबसे पहले हम सोल्व करेंगे। तो ये वाले जो मैट्रिक्स है बी माइनस ए ये पहले सोल्व करेंगे, बी मैट्रिक्स में से ए मैट्रिक्स को माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा one one minus one zero minus one zero, ठीक है। और बाहर इसके थ्री मल्टीप्लाई हो रहा है स्केलर, ये वाला जो मैट्रिक्स है ए मैट्रिक्स ये एज it is चलता जाएगा, ठीक है। इसको जब हमने सोल्व किया तो इसके बाहर थ्री है तो इसके बाहर जो स्केलर है वो पहले मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये आ जाएगा three three minus three zero minus three zero, ठीक है। अब ये दोनों मैट्रिक्स आपस में प्लस हो जाएंगे, इन दो मैट्रिक्स को जब प्लस करेंगे तो इसका आंसर आएगा two five zero one minus three and two, ठीक है। तो ये इसका फाइनल आंसर है। तो इसका क्वेश्चन नंबर फाइव है, इसमें भी आपने एक्स और वाई की वैल्यूज़ फाइंड करनी है और ये क्वेश्चन आपको गिवन है, ठीक है। ये मैट्रिक्स है plus two into this matrix equal के साथ इक्वल के बाद ये वाला मैट्रिक्स है, ठीक है। तो सबसे पहले लेफ्ट साइड पे हमारे पास ये स्केलर एक मल्टीप्लाई हो रहा है मैट्रिक्स के साथ, तो पहले हम स्केलर को सॉल्व करेंगे। स्केलर अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा मैट्रिक्स में, ये वाला मैट्रिक्स जो है वो एज it is चलता जाएगा, प्लस इंटू टू मल्टीप्लाई होगा इस मैट्रिक्स से तो आ जाएगा two two x two y zero four और माइनस टू, और इक्वल के दूसरी साइड वाला मैट्रिक्स भी एज it is चलता जाएगा। Then ये वाले लेफ्ट साइड पे दोनों मैट्रिक्स है ये क्या हो रहे हैं, ऐड हो रहे हैं, तो इन दोनों को हम ऐड करवा देते हैं, तो ये आ जाएगा four two x x plus two y one y plus four one, और इक्वल के दूसरी साइड का मैट्रिक्स चलता जाएगा एज it is.
देन ये इक्वेशन बन गई है कि ये दोनों मैट्रिक्स इक्वल हैं, तो इक्वल है तो इनकी करस्पॉन्डिंग एंट्रीज भी इक्वल होंगी। तो ये आ जाएगा टू एक्स इक्वल आ जाएगा माइनस टू के, इसको हमने इक्वेशन नंबर वन का नाम दिया है। Then x plus two y equal आएगा थ्री के और वाई प्लस फोर इक्वल आएगा सिक्स के। तो इनको हमने इक्वेशन नंबर वन, टू और थ्री का नाम दे दिया। तो यहाँ से अब हम एक्स और वाई की वैल्यूज़ को फाइंड करेंगे। तो by equation number one, equation number one से हम इजीली एक वेरिएबल की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। तो हमने इक्वेशन नंबर वन को लिया है two x equals to minus two, तो टू इक्वल के इस साइड पे आके माइनस सॉरी डिवाइड हो जाएगा, तो आंसर इसका एक्स का क्या आ जाएगा माइनस वन। ठीक है, देन हमने इक्वेशन नंबर थ्री को लिया है। इक्वेशन नंबर थ्री थी y plus four equals to six, तो यहाँ से हम y की वैल्यू इजीली फाइंड कर सकते हैं। तो ये आ जाएगी y equals to six minus four, ठीक है, प्लस हो रहा था इस साइड पे तो इक्वल के दूसरी साइड पे वैल्यू माइनस हो जाएगी, तो y की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी टू, x की वैल्यू आ गई माइनस वन और y की वैल्यू आ जाएगी टू।